Hello friends, welcome back to my YouTube channel. So friends, इस video में हम यह जानेंगे कि इमेज का pdf file kaise banaye। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने mobile फ़ोन पे गूगल प्ले स्टोर ओपन करना है। गूगल प्ले स्टोर ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे सर्च करना है image to PDF converter. Image to PDF, image to PDF converter. उसके बाद फ्रेंड्स आप जब स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे ग्रीन कलर का एक pdf ऐप मिलेगा। फ्रेंड्स आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा। फ्रेंड्स मैंने ये ऐप पहले से ही इंस्टॉल करके रखा हुआ है। फ्रेंड्स ये ऐप बहुत ही अच्छा है, इसमें आपको pdf file बनाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। फ्रेंड्स ऐप इंस्टॉल करने के बाद आपको इसे सिंपली अपने mobile फ़ोन पे ओपन करना है। फ्रेंड्स जब आप इसे ओपन करेंगे तो आपको इधर राइट साइड पे बॉटम पे एक प्लस का साइन आएगा। तो फ्रेंड्स आप इस प्लस के साइन पे क्लिक करेंगे। फ्रेंड्स प्लस के साइन पे क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पे बहुत सारा फाइल खुल जाएगा। फ्रेंड्स आप जिस भी फाइल से इमेज सेलेक्ट करना है उसे आप ओपन कर लेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे डाउनलोड फाइल से इमेज सेलेक्ट करना, करना है तो मैंने, मैं इसे यहाँ पे डाउनलोड फाइल को ओपन कर लूँगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पे इमेज का लिस्ट खुल जाएगा। फ्रेंड्स इमेज का लिस्ट खुलने के बाद आप जिस भी इमेज को फर्स्ट सेलेक्ट करेंगे वो pdf file का फर्स्ट पेज होगा। जैसे कि मैं यहाँ पे फादर्स डे को फर्स्ट सेलेक्ट कर रहा हूँ तो ये pdf file का फर्स्ट पेज होगा। मैं इस, इस पिक्चर को सेकेंड बार सेलेक्ट कर रहा हूँ तो ये pdf file का सेकेंड पिक्चर पेज होगा। तो फ्रेंड्स इसी तरह से आप जितना भी इमेज चाहें उतना को सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे डन पे क्लिक करना है। फ्रेंड्स डन पे क्लिक करने के बाद इस ऊपर पे आपको टॉप पे चार ऑप्शन आएंगे। तो फ्रेंड्स आपको इधर राइट साइड से सेकेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक क्लिक कर लेना है। फ्रेंड्स क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पे pdf का नेम रखने का ऑप्शन आएगा। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे pdf का कोई भी एक नाम रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे फादर्स, फादर्स डे pdf का नाम रख रहा हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक नहीं करना है। फ्रेंड्स आपको अपने mobile फ़ोन के बैक वाले बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपका यहाँ पे मीडियम पे सिलेक्ट करना है। फ्रेंड्स मीडियम सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे ओके करना है। फ्रेंड्स जब आप ओके पे क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स आपका यहाँ पे एक ऐड आएगा। फ्रेंड्स ऐड के बाद आप देखेंगे तो आपका यहाँ पे एक pdf file बन चुका है। फ्रेंड्स देखिए आप यहाँ पे हमारा एक pdf file बन चुका है, फादर्स डे डॉट pdf। तो फ्रेंड्स आप इसे ओपन करके देख सकते हैं।
फ्रेंड्स ओपन करने के बाद देख सकते हैं कि यहाँ हमने जिस भी हमने फादर्स डे इमेज को फर्स्ट सेलेक्ट किया था, इसीलिए फादर्स डे इमेज का यहाँ पे फर्स्ट पेज पे आया। फ्रेंड्स फिर हमने ये वाला पिक्चर सेकंड में सेलेक्ट किया था तो ये पिक्चर सेलेक्ट सेकंड में आया। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार से आप यहाँ pdf file बना सकते हैं। फ्रेंड्स अगर आपको ये video पसंद आया तो video को लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारे video को नोटिफिकेशन मिलती रहे।